मदिपदेश में अभी तक इसकुल खुलने पर अंतीन फेसला नहीं हुआ है लेकिन कुछी दिनों में इसकुल खुलने की संभावनाएं भी चताय जा रही है ऐसे में अभी भावका समझस में हैं जहां पर एक तरह बच्चों की सुरक्षा को लेकर चिंता भी है वहीं दुसरी तरह जो अभी भावक बच्चों की स्कुल भेजने की हिम्मत जुटाने की कोशिश भी कर रहे हैं वो इसकुल की फिसकुल लेकर भी परिशान है भले ही सीम सीवरा सिंग चोहान ने आने वाले दिनों में इसकुल खुले जाने की संकेत दे चुके हैं मगर ऐसे में अभी भावकों का चिंता लाजमी है अभी भावक बच्चों के कोरोना से सुरक्षा को लेकर चिंतित भी है उनके मन में सवाल यही है कि क्या बच्चों को कोरोना काल में इसकुल भेजना मुनासिब होगा वैसे कई सारे अभी भावक कोरोना संकर खत्म होने से पहले बच्चों को स्कूल भेजने को तयार नहीं है। पहले ऐसे स्कुल भिस से जाधा है। पर आपके और आपके बीमा यह सब कर्चे हैं आर्थि कुप से कंजर प्राइवेट इस्प्रों करने आता है तो आर्थि कुप से कंजर नहीं हो प्रूंद पर देवरें हैं सब्सक्राइब कर दो तरह का एज ग्रोप होता है बच्चों नीचे वाले और पुछ होते हैं पांच साल से उपर वाले जो वच्चे 5 साल से नीचे हैं उन लोगों का विज्वाल पार्थ वे डबल अपूटा है छह साल की इज तक जनरली हम लोग बच्चों का एक विज्वाण चेक पांच साल की एज में करते ही हैं ताकि अगर किसी बच्चे को चश्मा लगा है तो उस बच्चे को अफुरूज साल से उपर के लोगों में कम्प्यूटर विजन सिंड्रोम करके बीमारी होती है उसमें बच्चे की आंखों का लालपन अनावश्यक पानी आना जलन होना खुझली होना और उसके साथ ड्राइनेस की समस्या होती है चूंकि नॉर्मल पलके जटकाने की जो दर है वो बारा से 15 मिनिट होती है लेकिन जब बच्चा मोबाइल या कम्प्यूटर पर देखता है तो वो दर घटके पांक से साथ कुती मिनिट पर आ जाती है तो जो आंसू की फिल्म में उसका वाश्कोत सर्जन जल्दी होता है तो आंखों को सूपने की समस्या हो जाती है उससे बचने के लिए या तो बार-बार बच्चे के आंखे दोते रहें दूसरे उसको एक सीएंची ड्रॉप को इसी भी डालते रहें तीसरे बच्चों को यह समझाए कि क्लास के अलावा बच्चे मोबाइल का प्रियोग ना करें यह सबाएं बिल्किल जंबावें 6-8 घंटे तक बच्च कि और दोस्तों दुश्मन मानने लगते हैं तो इस करेंगी समस्यां से बच्चों के दिमाग पर बहुत जादा प्रभाव पड़ता है कि शीव पुरी से कुल्दी गुपता की रिपोर्ट